सादर प्रणाम सभी को। मैं नीरजा चौधरी एक बार फिर आपके अपने चैनल में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन करती हूँ। आज के वीडियो में इतिहास की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए हम बात करेंगे भारत पर विदेशी आक्रमण की। साथ ही इस वीडियो में हम बात करेंगे मगध राज्य के उत्कर्ष से संबंधित, यानी कि उस समय जो विभिन्न वंश उन्होंने शा, शासन किया उन विभिन्न वंशों के विषय में जानेंगे। <clears throat> साथ ही भारत पर जो विदेशी आक्रमण किया गया उससे संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं उन्हीं बिंदुओं को ध्यान में रखकर आज का वीडियो तैयार किया गया है, ताकि जो पिछले वीडियो में हमने बौद्ध धर्म और जैन धर्म से संबंधित पढ़ा उसी श्रृंखला को क्रम के हिसाब से आगे बढ़ाया जा सके। सबसे पहले हम बात करते हैं भारत पर विदेशी आक्रमण के संदर्भ में आ, कि जब भारत का <clears throat> यानी कि उत्तर पूर्व में जब मगध का विस्तार हो रहा था, मगध का विकास हो रहा था, तो उस समय सबसे पहले मगध साम्राज्य जो था उत्तर पूर्व में, वहां पर वो डेवलप हो रहा था, अपना जो साम्राज्य विस्तार था उस समय यहाँ पर उत्तर पूर्व में चल रहा था। अब उसी समय क्या होता है, जो प्रथम आक्रमण किया जाता है वो प्रथम आक्रमण किया जाता है पारसियों का। तो जो उस समय पहला आक्रमण होता है, जिस समय मगध उत्तर पूर्व में अपने साम्राज्य के विस्तार में लगा हुआ था, अपने साम्राज्य के जो विकास है उसमें लगा हुआ था, तो उस समय पारसीकों का आक्रमण सबसे पहले होता है। अब क्या होता है, जब पारसीक आक्रमण कर लेते हैं तो उस पारसीक आक्रमण के बाद यहाँ पर यूनानियों का आक्रमण होता है। यूनानी आक्रमण के समय यानी कि जो यूनानी आक्रमण हुआ था उस यूनानी आक्रमण का जिसने नेतृत्व किया था वो था सिकंदर। ठीक है, सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया। अब जान लेते हैं कि सिकंदर से संबंधित जो भारत पर आक्रमण किया गया उससे संबंधित महत्वपूर्ण बातें। सिकंदर था, सिकंदर लगभग 336 ईसा पूर्व में मकदूनिया के सिंहासन पर बैठा। ठीक है, जब वो मकदूनिया के सिंहासन पर बैठा था तो उसकी आयु उस समय केवल 20 वर्ष की थी। तो 20 वर्ष की आयु में वो वहां पर सिंहासन पर बैठा। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण प्रश्न आ रहा है कि जो सिकंदर था उसका शिक्षक और संरक्षक कौन था, या सिकंदर किसका शिष्य था? तो सिकंदर के जो गुरु थे वो थे अरस्तु। तो अरस्तु ने सिकंदर के जीवन में एक शिक्षक की और एक संरक्षक की भूमिका का निर्वहन किया था।
ठीक है, अब क्या होता है, सिकंदर सबसे पहले एशिया माइनर पे आक्रमण करता है, फिर मिस्र पर आक्रमण करता है और नील नदी के मुहाने पर, यानी कि लगभग 332 ईसा 332 ईसा पूर्व सिकंदर क्या काम करता है, मिस्र पर आक्रमण करता है और नील नदी के तट पर वो एक शहर बसाता है अपने नाम से, जिसे नाम दिया था उसने सिकंदरिया या अलेक्जेंड्रिया, सिकं, सिकंदरिया या अलेक्जेंड्रिया। अब ये नाम जो दिया था उसने, ये पहला शहर उसने यहाँ पर नील नदी के किनारे अपने नाम से बसाया था। चलिए अब बात करते हैं कि जब 330 ईस्वी समाप्त नहीं हुई थी, यहाँ से आगे बढ़ते हैं, 330 ईस्वी पूर्व का जो टाइम पीरियड था उसके समाप्त होने, 330 ईसा पूर्व का जो टाइम पीरियड है उसके समाप्त होने से पहले ही सिकंदर क्या करता है, भारत की ओर रुख करता है और वो भारत की पश्चिमी सीमा पर, जो पश्चिमी सीमा का क्षेत्र था यानी कि सीस्तान जो था, तो वो पश्चिमी सीमा पर पहुँचता है, यानी कि सीस्तान पे वो पहुंच, सीस्तान में वो पहुँचता है और सीस्तान में पहुँचने के बाद वहाँ से वो अफगानिस्तान पहुँचता है। अफगानिस्तान पर वो आक्रमण करता है और वहाँ पर भी एक मकदूनिया शहर यानी कि सॉरी सिकंदरिया शहर यहाँ पर अपने नाम से बनाता है। सिकंदरिया शहर का यहाँ पर भी एक निर्माण करता है। ठीक है, ये तो था सिर्फ इन चीजों को लिंक करने के लिए। अब बात करते हैं भारत के संदर्भ में। भारत यहाँ से, सॉरी सिकंदर यहाँ से क्या करता है, भारत में प्रवेश करने के लिए हिंदू कुश पर्वत को पार करता है और हिंदू कुश पर्वत को पार करने के बाद सिकंदरिया में प्रवेश जब उसने किया, अब उसके लिए भारत पर आक्रमण करना आसान हो गया था। भारत पर आक्रमण करने के लिए उसे एक आधार मिल गया था, यानी कि एक रास्ता मिल गया था। अब जब यहाँ पर ये सिकंदर के लिए एक इजी वे स्टार्ट हो जाता है भारत पर आक्रमण करने के लिए, तो लग 326 ईसा पूर्व सिंधु पार करता है सिकंदर और सिंधु पार करने के बाद वो पहुँचता है तक्षशिला। तक्षशिला पहुँचता है जहाँ पर आम्भी ने उसका बहुत स्वागत किया, क्योंकि आम्भी के जो संघर्ष था वो उसके साथ, पौरव के साथ था। पौरव बहुत शक्तिशाली था तो आम्भी उससे ईर्ष्या करता था, उसे पराजित करना चाहता था। तो जब उन्हें सिकंदर के बारे में सुना तो उसने एक तरीके से जब भारत के भीतर सिकंदर ने प्रवेश किया तो उसका स्वागत किया और उसका साथ दिया पौरव के साथ युद्ध में। तो ये एक देशद्रोही भी कहा जा सकता है आम्भी को यहाँ पर। तो आम्भी ने उसका स्वागत किया। अब जब इसका स्वागत करता है तो थोड़े टाइम बाद सिकंदर और पौरव के बीच में लड़ाई होती है, जिसमें सिकंदर पौरव को पराजित कर देता है और जब उसे पराजित कर देता है, अपने दरबार में बंदी बनाकर ले जाता है तो वो पौरव से एक प्रश्न पूछता है, बताओ तुम्हारे साथ कैसा व्यवहार किया जाए? तो पौरव बड़ा निर्भय होकर आंसर करता है उसे कि तुम मेरे साथ वैसा ही व्यवहार करो जैसा एक राजा के साथ करना चाहिए। तो कि मेरे साथ राजा के जैसा ही व्यवहार करो। सिकंदर बहुत उससे खुश होता है, फिर उसके राज्य जो होते हैं उसे लौटा देता है तो ये सारी क्रियाएँ उसके साथ होती हैं। अब जब यहाँ से आगे बढ़ता है सिकंदर, लगातार वो राजाओं को पराजित करता जाता है और लगातार अपनी जो साम्राज्य विस्तार है वो करता चला जाता है, लेकिन जैसे ही वो व्यास नदी के तट पर पहुँचता है, व्यास नदी के उफान को देखकर या ये कहना चाहिए लगातार युद्ध करने की वजह से उसकी सेना बहुत थक चुकी होती है और वो सिकंदर से मना कर देती है व्यास नदी को पार करने से। सिकंदर बिल्कुल भी इसके लिए तैयार नहीं होता है। वो अपने जो सैनिकों को है बहुत ओजपूर्ण भाषण देता है और लेकिन उस ओजपूर्ण भाषण का भी उन थके हुए सैनिकों पर कोई असर नहीं होता है। तो फिर फाइनली डिसाइड किया जाता है कि यहाँ से वापस लौटा जाएगा। तो व्यास नदी से सिकंदर क्या होता है, वापस लौटता है। अब व्यास नदी से जब सिकंदर वापस लौटता है तो वो उसी मार्ग को चुनता है जिस मार्ग से वो आता है, उसी मार्ग से वो वापस होता है। तो रावी, चिनाब, झेलम इन सब स्थानों से लौटने की वो आज्ञा देता है, मतलब यहाँ से होते हुए वापस गुजरना है। जब आगे थोड़ा सा और टाइम पास होता है, बगदाद के पास बेबीलोन में, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर फिर से, बेबीलोन में उसकी मृत्यु हो जाती है। यानी कि वो टाइम पीरियड था जून 323 ईस्वी पूर्व का, ठीक है। उसे बुखार होता है और बहुत ज्यादा फीवर बुखार होने की वजह से आ, वो बीमार हो जाता है और बीमार जब वो हो जाता है तो 323 ईस्वी पूर्व में उसकी मृत्यु हो जाती है। तो वो स्थान था बेबीलोन जहाँ पर उसकी मृत्यु होती है। तो कई प्रश्न इससे संबंधित महत्वपूर्ण है। अब बात करते हैं सिकंदर की ही, जो आ, सिकंदर ने आक्रमण किया, उस आक्रमण के बहुत सारे आ, पक्ष रहे। एक तो प्रश्न ये भी महत्वपूर्ण है कि किस स्थान से सिकंदर को वापस लौटना पड़ा, तो वो ब्यास नदी थी। और सिकंदर ने जो स्वागत सत्कार किया गया है भारत में सबसे पहले जिस स्थान पर वो आया था तो वो क्या था, तक्षशिला, जहाँ पर आम्भी ने उसका स्वागत किया था। जो महत्वपूर्ण दूसरा प्रश्न था वो था उसके शिक्षक कौन थे या गुरु कौन थे या सिकंदर किनका शिष्य था तो वो सिकंदर था अरस्तु का शिष्य। अब बात करते हैं कि सिकंदर ने जब भारत पर आक्रमण किया तो जब कोई भी घटना होती है तो उसका कोई ना कोई प्रभाव अवश्य पड़ता है। तो अब हम इस प्रभाव की अगर बात करें तो दो तरीके से प्रभाव पड़ा। एक पड़ा था डायरेक्ट इफ़ेक्ट और दूसरा था इनडायरेक्ट इफ़ेक्ट, यानी कि प्रत्यक्ष प्रभाव और अप्रत्यक्ष प्रभाव। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव को हम इस तरीके से समझ सकते हैं, यानी कि जो प्रभाव वहाँ पर परिलक्षित सॉरी जो प्रभाव वहाँ पर परिलक्षित हुए डायरेक्टली वो थे प्रत्यक्ष के अंतर्गत और इनडायरेक्टली जो ऐसे प्रभाव पड़े या ऐसे रिजल्ट्स आए जिसने लंबे समय तक वहाँ की शासन व्यवस्था को, वहाँ की संस्कृति को प्रभावित किया तो वो इनडायरेक्ट के अंतर्गत आए। सबसे पहले हम बात करेंगे अगर प्रत्यक्ष प्रभावों की तो पहला इसके अंतर्गत ये है कि जब सिकंदर ने आक्रमण किया तो यहाँ पर उस आक्रमण के बाद यूनानी उपनिवेशों की स्थापना हुई। ठीक है? जब उत्तर पश्चिम सीमा के कुछ भागों से जब आ, ये आक्रमण की क्रिया चल रही थी तो वहाँ पर उत्तर पश्चिम सीमांत क्षेत्रों पर यूनानियों के राज्य स्थापित हो गए और इन क्षेत्रों पर यूनानियों ने बहुत समय तक अपना अस्तित्व बनाए भी रखा। जब आक्रमण किया गया तो बहुत बड़ी मात्रा में जन धन की हानि हुई। किसी भी युद्ध के परिणाम में ये बहुत ही दुखदाई परिणाम होते हैं क्योंकि इस समय जो युद्ध किया गया तो सिकंदर बहुत विशाल सेना को लेकर आया था तो नगर के नगर उजड़ गए, उन्हें लोगों को दास भी बनाया और बंदी भी बनाया, बहुत सारे लोगों को मारा गया, लूटा गया तो जो सीमांत एरिया थे वो सीमांत एरिया पूरे तरीके से नष्ट भ्रष्ट हो गए थे। तीसरा जो डायरेक्ट इफ़ेक्ट था जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, सिकंदर ने जब भारत पर आक्रमण किया तो इससे पहले कुछ मार्गों के विषय में जानकारी नहीं थी। इस आक्रमण की वजह से जो पूरा विश्व है, उन नए मार्गों से परिचित हुआ। अब जब उन नए मार्गों से परिचित हुआ तो जब सिकंदर ने आक्रमण किया तो उस दौरान चार नए मार्ग खोजे गए। उन चार नए मार्गों में तीन थे स्थल मार्ग और एक था जल मार्ग। जब ये जल मार्ग और स्थल मार्ग की खोज की गई तो जो आ, दूसरी स्थानों से आने वाले लोग थे उनका भारत की ओर आना जाना बढ़ गया। भारत का भूमध्य सागरीय सभ्यता का पंजाब से मध्य एशिया से डायरेक्ट संपर्क बढ़ गया था। तो ये डायरेक्ट इफ़ेक्ट के अंतर्गत बहुत महत्वपूर्ण है कि नए मार्गों की खोज हुई। जैसे इसमें क्या हुआ कि जब आक्रमण किया गया उस कारण कार, काबुल और बलूचिस्तान के बीच तीन स्थल मार्गों का पता चला था। और वहीं मकरान का जो तटवर्ती भाग था उस मकरान के तटवर्ती भाग से होकर भारत आने के लिए जल मार्ग का पता चला। अब ये तो थे इससे रिलेटेड डायरेक्ट इफेक्ट। बात करते हैं इनडायरेक्ट इफेक्ट्स की। सबसे पहले जो अप्रत्यक्ष प्रभाव है उसके अंतर्गत इस आक्रमण ने वहां की राजनीति को बहुत प्रभावित किया। राजनीति को प्रभावित करने का मतलब सबसे पहले भारतीयों को इस युद्ध, सिकंदर से युद्ध करने के बाद पता चल गया कि वो दुर्बल है और उनकी सैन्य शक्तियों में, यानी कि उनकी सेना में या उनकी युद्ध नीतियों में क्या-क्या कमियां हैं। अब जब दूसरे राजनीतिक दृष्टि से दूसरा क्या इम्पैक्ट पड़ा कि जब आक्रमण किया गया तो जो सीमांत राज्य थे वो बहुत ज्यादा कमजोर हो गए और जब चंद्रगुप्त मौर्य का शासनकाल आया तो इन सीमांत राज्यों की कमजोरी ने चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य विस्तार को बढ़ाया और आसानी से उसने, चंद्रगुप्त मौर्य ने उन प्रदेशों को जीतकर अपने अधीन कर लिया। फिर जो एक और महत्वपूर्ण इसके साथ देन है, जैसे ही सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया उसके बाद तभी से ऐतिहासिक घटनाओं का तिथि क्रम बनाना शुरू हो गया। ऐतिहासिक जो भी घटनाएं हुई उन्हें तिथि के हिसाब से डिनोट करना शुरू हो गया। ये इंपॉर्टेंट है कि तिथि जब लिखी बनाई गई या तिथि क्रम जब व्यक्त किया गया तो वो कब व्यक्त किया गया, तो सिकंदर के आक्रमण के बाद ये तिथि क्रम का सूत्रपात हुआ। ठीक, अब बात करेंगे कि जो यहाँ पर यून जब राजनीतिक परिदृश्यों के अंतर्गत ही जब यहाँ पर दार्शनिक भी आए, क्योंकि अब मार्गों की खोज हो गई थी तो लोगों का आना जाना भी यहाँ पर हो गया था, तो उस समय जो यूनानी विद्वान थे यहाँ कुछ समय रुके और यहाँ के विषय में उन्होंने अपने साहित्य में लिखा, अपनी किताबों में लिखा, जिससे हमें उस समय के भारत की या उस समय के इतिहास की जानकारी प्राप्त होती है। ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण था राजनीतिक परिदृश्य के अंतर्गत या राजनीतिक प्रभाव के अंतर्गत। अब बात करें कि आर्थिक प्रभाव क्या पड़ा, तो आर्थिक प्रभाव के अंतर्गत एक तो सीधा सा जब अलग-अलग मार्गों की खोज हो गई है, जब लोगों का आना जाना बढ़ गया है तो व्यापार भी बढ़ा और इन जो अलग-अलग क्षेत्र थे उन क्षेत्रों के साथ या अलग-अलग देशों के साथ व्यापारिक संबंध स्थापित हुए। अब भारत क्या था, यूनान के अलावा पश्चिमी देशों के अंतर्गत जैसे मिस्र और रोम से भी अपने व्यापार स्थापित कर पाता था और जो यहाँ पर भारत में कुछ यूनानी सिक्कों का भी प्रचलन किया गया जिससे कि व्यापार को आसानी से किया जा सके या लेन देन आसानी से किया जा सके, तो कुछ यूनानी सिक्कों का भी यहाँ पर प्रचलन हुआ। अब बात करें सांस्कृतिक प्रभाव के अंतर्गत, सांस्कृतिक प्रभाव जो यूनान के इसका पड़ता है वो ये है, सबसे पहले मुद्रा निर्माण की कला का ज्ञान हमें यूनानियों से ही मिलता है, यानी कि यूनानियों की भारत के संदर्भ में महत्वपूर्ण देन है मुद्रा निर्माण की कला को आ, या कला का जो ज्ञान है उसको प्राप्त करना, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। फिर बात करते हैं, एक गांधार कला है जिसका जिक्र हमने बुद्ध, बौद्ध धर्म जब पढ़ा उस समय भी किया, तो वो जो गांधार कला है उसका विकास भी यहाँ पर हुआ। गांधार कला दो संस्कृतियों का मेल है, एक भारतीय वास्तुकला का और एक यूनानी वास्तुकला का। तो इन दोनों वास्तुकलाओं को जब एक वास्तुकला के अंतर्गत समाहित किया गया तो वो है गांधार कला। तो गांधार कला इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। फिर ज्योतिष दर्शन के विषय में यूनानी ज्योतिष और दर्शन का बहुत प्रभाव पड़ा भारतीय ज्योतिष और दर्शन पर। औषधि विज्ञान के क्षेत्र में हमने यूनानियों से सीखा और बाद में आते आते जो यहाँ के शासक थे उन्होंने जो इनकी वेशभूषा थी जैसे कोट और पायजामा, तो ये पैजामा और कोट की जो वेशभूषा थी उन स्पेशली मौर्यकालीन शासकों के जो मुद्राएं मिलती हैं उनसे पता चलता है कि वहां के जो राजा थे उन्होंने उस वेशभूषा को अपनाना शुरू कर दिया था। तो वेशभूषा पर भी बहुत प्रभाव पड़ता है, चिकित्सा पद्धति पर भी बहुत प्रभाव पड़ता है। तो सिकंदर का आक्रमण जहां एक अप्रत्यक्ष रूप से हमारे लिए बहुत सारी चीजें हमें सिखा के गया, यानी कि भारतीय परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो बहुत परिवर्तन हुए, बहुत कुछ नया मिला। तो लेकिन अप्रत्यक्ष सॉरी प्रत्यक्ष रूप से देखें तो जनधन की हानि हुई और कहीं ना कहीं आक्रमणकारियों को भारत पर आक्रमण करने के लिए नए मार्ग मिल गए, जो भारत के लिए भविष्य के लिए थोड़े से खतरनाक सिद्ध हुए। तो ये था सिकंदर से संबंधित या जो भारत पर आक्रमण किए गए उससे संबंधित संक्षिप्त जानकारी या विषय विदेशी आक्रमण से संबंधित संक्षिप्त जानकारी। अब हम बात कर लेते हैं मगध के उत्कर्ष की। मगध के उत्कर्ष के अंतर्गत जो मगध का क्षेत्र था, यानी कि अगर मगध उत्कर्ष को देखें हम, मगध का उत्कर्ष, जो ये मगध का उत्कर्ष था, अब जो प्राचीन भारत का इतिहास है उसमें मगध का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, हम सब ये जानते ही हैं, क्योंकि थोड़ा बहुत इतिहास अगर किसी ने डिटेल भी नहीं पढ़ा तो थोड़ा बहुत तो सुना ही है। तो जो प्राचीन भारत था उसमें मगध का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। जो वर्तमान का बिहार में गया और पटना के बीच का जो क्षेत्र है, गया और पटना के बीच का क्षेत्र ही मगध कहा जाता था। अब ये वाला जो क्षेत्र था इस समय यहाँ पर कई वंश ने शासन किया, यानी कि जब इसका उत्कर्ष हुआ मगध का तो कई शक्तिशाली राजा हुए, अलग-अलग वंशों ने यहाँ पर शासन किया। उन अलग-अलग वंशों में सबसे पहले जो शासन किया था वो था हर्यक वंश ने। हर्यक वंश ने। हर्यक वंश के बाद शासक, शासन किया शिशुनाग वंश ने। शिशुनाग वंश के बाद शासन आगे किया नंद वंश ने और नंद वंश के बाद आगे शासन किया मौर्यों ने, यानी कि मौर्य वंश ने। ठीक है, ये क्रम है। सबसे पहले जो वहां का शास, जो शक्तिशाली जो शासक हुए वो हुए हर्यक वंश से संबंधित, यानी कि पहला वंश जिसने शासन किया। तो थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं हर्यक वंश से संबंधित। हर्यक वंश का जो शासक था बिम्बिसार था, बहुत शक्तिशाली राजा था। इसका जो टाइम पीरियड था वो था 544 से चार सौ बयानबे ईसा पूर्व का। ठीक है, अब जो बिम्बिसार था हर्यक वंश के पहला राजा था, ठीक। अब क्या होता है, इसे श्रेणिक के नाम से भी जाना जाता है। अब इसने जो अपनी राजधानी बनाई, जो इससे संबंधित महत्वपूर्ण चीजें हैं, इसने अंग राज्य पर आक्रमण किया और वहां के जो राजा थे ब्रह्मदत्त को मार दिया। तो ऐसे जो महावंश है उसके अनुसार ये बिम्बिसार से संबंधित जानकारियां मिलती हैं। अब इसने क्या किया, जो दूसरी महत्वपूर्ण चीज इससे संबंधित है कि इसने अपनी राजधानी को ब्रिज में ना बनाकर अपनी राजधानी इसने बनाया था राजगृह को। तो बिम्बिसार की राजधानी थी राजगृह, या गिरिब्रज के स्थान पर उसने कौन सी राजधानी बनाई, ये बात महत्वपूर्ण है। अब बात करेंगे कि जो बिम्बिसार था बहुत अच्छा राजनीतिज्ञ था। इसने क्या काम किया कि बहुत अपनी जब राजधानी का विस्तार किया, अपने साम्राज्य का विस्तार करने के लिए उसने अलग-अलग क्षेत्रों से वैवाहिक संबंध स्थापित किए, जिस वजह से उसने अपनी कुछ सीमाओं को भी सुरक्षित कर लिया और कुछ आक्रमणकारियों को भी उसने शांत कर दिया। अब क्या होता है, जो बिम्बिसार है उसकी मृत्यु के विषय में, बिम्बिसार की मृत्यु की थी, हत्या की थी उसकी, उसके ही पुत्र अजातशत्रु ने। अजातशत्रु ने उसका वध कर दिया था। और बौद्ध ग्रंथों के अनुसार एक प्रमाण मिलता है ऐसा कि अजातशत्रु ने अपना एक चचेरे भाई यानी कि जिसका नाम देवदत्त था, उसके कहने से वो भड़का, भड़क गया अजातशत्रु, और जब उसने उसे भड़काया तो उसने बिम्बिसार को बंदी बना लिया, जल अन्न सब देना बंद कर दिया और उसके बाद बिम्बिसार की कुछ समय बाद मृत्यु हो जाती है। अब बात करते हैं यहाँ पर हर्यक वंश में ही अजातशत्रु की। अब अजातशत्रु क्या होता है, अपनी राजधानी यानी कि जब उसकी पिता की मृत्यु हुई थी उससे पूर्व ही यानी कि बिम्बिसार के जीवन काल में ही अंग की राजधानी चंपा, उसका वो शासक था। अब आ, बहुत ही साम्राज्यवादी था, इसने कई युद्ध किए, जैसे कौशल से संबंधित युद्ध थे, वैशाली से संबंधित युद्ध थे।
अजात शत्रु से संबंधित महत्वपूर्ण बात यह है कि जो बुद्ध के निर्वाण की घटना हुई थी वो अजात शत्रु के सम, समय में ही हुई थी। तो ये महत्वपूर्ण चीज है, बुद्ध को निर्वाण किसके शासनकाल में प्राप्त हुआ या किसका समकालीन रहा होगा टाइम पीरियड। तो वो क्या था, बुद्ध के निर्वाण का जो आ, आ, समय था वो इसी के शासनकाल में हुआ या बुद्ध को निर्वाण इसी के शासनकाल में प्राप्त हुआ। अब उसके शासनकाल का ये कौन सा वर्ष था? उसके शासनकाल का था ये आठवां वर्ष, यानी कि उसे शासन करते हुए आठ वर्ष हो गए थे। अब इसने क्या किया, बुद्ध के अवशेषों को इकट्ठा किया और बुद्ध के अवशेषों पर उसने राजगृह में स्तूप का निर्माण कराया। राजगृह में स्तूप का निर्माण कराया, इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। जब इसी काल में इसने क्या काम किया, जो हमने बौद्ध संगीतियां पढ़ी हैं, इसने चार सौ पिचासी ईसा पूर्व में राजगृह की सप्तपर्णी स्थान पर राजगृह में एक बौद्ध संगीति कराई, यानी कि सप्त सप्तपर्णी एक गुहा, उसमें इसने यहाँ पर बौद्ध संगीति कराई। अब ये जो बौद्ध संगीति थी हम पढ़ चुके हैं, यही प्रथम बौद्ध संगीति थी जो किसके शासनकाल में हुई, अजातशत्रु के शासनकाल में। कहाँ हुई? राजगृह में हुई। कब हुई? चार सौ पिचासी ईसा पूर्व में हुई। अब इस बौद्ध संगीति के विषय में हालाँकि जान चुके हैं, अब आ रहा है तो एक बार रिपीट कर देते हैं। जो ये प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी, इस बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म के सिद्धांतों को और संघ के नियमों को लिपिबद्ध किया गया था। ये इसकी महत्वपूर्ण बात थी कि जो बौद्ध धर्म के सिद्धांत थे और जो नियम थे उनको यहाँ पर क्या किया गया था, एक लिपिबद्ध किया गया था नियम और सिद्धांत को। ठीक है, अब बात करते हैं कि जो अजात शत्रु है, लगभग 460 ईसा पूर्व में इसका पुत्र है, होता है उदयन। उदयन ने इसकी हत्या कर दी होती है और उदयन ने इसकी हत्या करने के बाद अपने आप राज्य शासन संभाल लिया होता है, यानी कि राजगद्दी पर बैठ जाता है। उदयन से संबंधित महत्वपूर्ण चीज जो फिर से इंपॉर्टेंट है, इसने पाटलिपुत्र नाम एक गाँव नगर की स्थापना की थी। इसने पाटलिपुत्र नगर बसाया था, ऐसा कह सकते हैं। और उस या जब इसने इसकी स्थापना की थी तो इसी को इसने पाटलिपुत्र को ही अपनी राजधानी बना लिया। ये महत्वपूर्ण है पाटलिपुत्र से संबंधित कि किसने इसकी स्थापना की। अब पाटलिपुत्र का संस्थापक करके भी प्रश्न आ सकता है। अब बात करते हैं उदयन के मृत्यु के बाद यानी कि उदयन की भी हत्या हो जाती है और उसकी लगभग हत्या वैसे ही होती है जैसे उसने अपने पिता की हत्या की होती है। एक अवंती मतलब एक राजा के साथ इसका जब युद्ध होता है तो ये वहां के राजा को मार देता है। वो जब उस राजा की हत्या कर देता है तो उसका पुत्र अवंती की राजधानी उज्जैनी में जाता है, एक भिक्षु का या जैन साधु का रूप धारण करता है और धोखे से सोते हुए उदयन की हत्या उसी प्रकार से कर देता है जैसे उदयन अपने पिता की हत्या करता है। अब बात करते हैं उदयन के उत्तराधिकारियों की, ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, सिर्फ नाम जान लेते हैं। उदयन के बाद अनुरुद्ध ने और मुंड ने, ये दो नाम ऐसे हैं जिन्होंने शासन किया। बाद में नागदाशक सिंहासन पर बैठा और उसके जो आमात्य था यानी कि शिशुनाग, शिशुनाग ने शिशुनाग ने क्या किया कि सॉरी नागदशक को आ, उसके आ, अपने स्थान से हटा दिया। नागदशक को या नागदाशक जो भी नाम लिखा है आप समझ जाइएगा, प्रोनाउंसिएशन का थोड़ा सा डिफरेंस है, बुक राइटिंग का डिफरेंस है। तो शिशुनाग क्या करता है, 412 ईसा पूर्व के में शिशुनाग नागदाशक को सिंहासन से उतार देता है और यहाँ पर ये हर्यक वंश की समाप्ति हो जाती है और शिशुनाग नए वंश को आ, मतलब नए वंश का यहाँ पर उत्कर्ष होता है और वो होता है शिशुनाग वंश। अब हर्यक वंश के बाद कौन आ गया यहाँ पर? शिशुनाग वंश। अब शिशुनाग वंश से संबंधित महत्वपूर्ण, यानी कि जब शिशुनाग ने नागदशक को वहां से गद्दी से हटाता है और अपने आप शासन संभाल लेता है तो ये क्या हुआ, इसका संस्थापक हुआ। यानी कि प्रश्न यही पूछा जाता है शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन है। अब ये शिशुनाग वंश जो है इसका टाइम पीरियड है 412 से 344 ईसा पूर्व तक का। शिशुनाग को इतिहास में नंदीवर्धन के नाम से भी जाना जाता है, ये महत्वपूर्ण है, यानी कि नंदीवर्धन के नाम से भी इतिहास में प्रसिद्ध रहा है। अब क्या है इससे संबंधित महत्वपूर्ण कि यहाँ पर राजधानी पाटलिपुत्र बनाई गई थी, लेकिन ये क्या करता है, जब उदयन ने राजधानी को पाटलिपुत्र बनाया था तो उसके बाद शिशुनाग क्या करता है, राजधानी को बदल देता है और राजधानी आ, का जब ये आ, क्या नाम है पा, पाटलिपुत्र को जब ये राजधानी बनी हुई होती है, ये पाटलिपुत्र से राजधानी को क्या बना लेता है, राजगृह, यानी कि राजधानी का परिवर्तन कर देता है। ये महत्वपूर्ण चीज है यहाँ पर।
कि हर एक शिशुनाग वंश के समय राजधानी क्या थी या किसने राजधानी को परिवर्तित किया। अब इसी के बाद उसका पुत्र, यानी कि इसके शिशुनाग के बाद उसका पुत्र है अशोक, वो गद्दी पर बैठता है। और अशोक को इतिहास में कालाशोक के नाम से भी जाना जाता है या काकवर्ण के नाम से भी जाना जाता है। तो कालाशोक या काकवर्ण किसके नाम है? अशोक के नाम है। जो अशोक है, अशोक फिर से राजधानी बदल देता है और वो राजधानी राजगृह से फिर से क्या बना देता है? पाटलिपुत्र को। यहाँ पर राजधानी, अशोक की राजधानी क्या थी? पाटलिपुत्र। तो ये महत्वपूर्ण है राजधानी के संदर्भ में। अब जो अशोक जब शासन करता है तो अशोक के शासन के दसवें वर्ष में यहाँ पर दूसरी बौद्ध संगीति होती है। जो वो दूसरी बौद्ध संगीति होती है, हम पढ़ चुके हैं पिछले वीडियो में बौद्ध संगीति के विषय में। जो दूसरी बौद्ध संगीति होती है, वो दूसरी बौद्ध संगीति होती है तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में। कहाँ पर होती है? वैशाली में होती है। वैशाली के कुसुमपुरी नामक स्थान पर या विहार में होती है। और कि ये महत्वपूर्ण है यहाँ पर दूसरी बौद्ध संगीति किसके काल में होती है, कब होती है और किस स्थान पर होती है। बाकी हम डिटेल पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं जब हमने बौद्ध धर्म पढ़ा। अब बात करते हैं कि जो ये शासन आगे चलता जाता है, इसके बाद इसका जो पुत्र होता, अभी हर्ष, सॉरी, अशोक जो होता है, अशोक की हत्या हो जाती है। अशोक की हत्या के बाद उसके दस पुत्र क्या नाम है, उसका संरक्षण करता है महापद्मनंद। फिर महापद्मनंद जो इस वंश का कह सकते हैं अंतिम शासक होता है पंचनक। महापद्मनंद पंचनक को धोखे से मार देता है और धोखे से मारने के बाद वो नंद वंश की नींव रखता है। ठीक है, ये महत्वपूर्ण है। नंद वंश की का संस्थापक कौन था? तो नंद वंश का संस्थापक था महापद्मनंद। महापद्मनंद ने शिशुनाग वंश के अंतिम शासक पंचनक की हत्या की और पंचनक की हत्या के बाद उसने आ, पहले तो संरक्षण दिया था, संरक्षण दिया उसने अशोक के सभी पुत्रों को, लेकिन फिर बाद में उसने पंचनक की हत्या की और नए वंश यानी कि नंद वंश की स्थापना की। ये जो नंद वंश है, नंद वंश का टाइम पीरियड है 344 से 323 ईसा पूर्व का। ठीक, अब कहा जाता है कि ये शूद्र स्त्री के गर्भ से उत्पन्न हुआ था। कुछ जैसे परिशिष्ट पर्वन में एक उल्लेख है, यानी कि जो जैन ग्रंथ है परिशिष्ट पर्वन प्रश्न आ सकता है, महत्वपूर्ण है, ध्यान आ रहा है तो आप नोट कर लीजिएगा। परिशिष्ट पर्वन जो है वो जैन धर्म से संबंधित ग्रंथ है। प्रश्न कई बार ऐसे आता है परिशिष्ट पर्वन का किससे संबंध है, किस धर्म से संबंध है, तो वो जैन धर्म से संबंधित है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। परिशिष्ट पर्वन के अनुसार क्या होता है, ऐसा कहा गया कि इसके पिता नाई थे और माँ वैश्या थी और ये बहुत सुंदर था। इसी वजह से इस, इसके लिए थोड़ा सा नंद शिशुनाग वंश की रानी को अपने वश में करना आसान हो गया था। इसके पास दस पद्म सेना थी, इसलिए इसे महापद्मनंद कहा जाता था। अब जो ये टाइम पीरियड था महापद्मनंद का, मगध का बहुत साम्राज्य विस्तार होता है और इसने अपनी सेना को बहुत बढ़ा लिया होता है और जो इसका आगे जब टाइम पीरियड जाता है तो महापद्मनंद का पुत्र होता है घनानंद। महापद्मनंद का पुत्र है घनानंद। घनानंद जो महापद्मनंद है उसके मतलब आठ पुत्र थे जिनमें सबसे बड़ा सुमाल्य था। लेकिन बौद्ध ग्रंथों में इस सुमाल्य को ही घनानंद कहा गया है। तो महापद्मनंद के बाद घनानंद शासक बनता है और सिंहासन पर जब वो बैठता है, लेकिन केवल बारह वर्ष ही उसे सिंहासन पर बैठे हुए होते हैं। चाणक्य के, चाणक्य जो कि एक ब्राह्मण थे, चाणक्य के सहायता से चंद्रगुप्त मौर्य उसकी हत्या कर देता है। चंद्रगुप्त मौर्य इसकी घनानंद की हत्या कर देता है। यहाँ पर एक प्रश्न थोड़ा सा अगर माइन्यूट क्वेश्चन पूछा जाएगा तो हो सकता है कि पहला तो ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है, चंद्रगुप्त मौर्य ने किसकी हत्या के बाद किस वंश की नींव रखी फलाना, यानी कि जिसमें घनानंद की उसने हत्या की है और तब मौर्य वंश की स्थापना हुई है। अब घनानंद की हत्या उसके कितने वर्ष के शासनकाल में होती है, उसने केवल बारह वर्ष ही शासन किया होता है, तभी चाणक्य की सहायता से चंद्रगुप्त मौर्य घनानंद की हत्या कर देता है और मगध में एक नए साम्राज्य को या एक नए वंश की नींव रखता है, जो होता है मौर्य वंश। ये था आज तक का इतनी जानकारी। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे मौर्य वंश से संबंधित डिटेल्स को। तो आज के वीडियो में हमने विदेशी आक्रमण और किस तरीके से मगध का उत्कर्ष हुआ उसके विषय में पढ़ा, क्योंकि इतने ही सेक्शन से कई प्रश्न बन जाते हैं और अक्सर एग्जाम्स में पूछे भी जाते हैं। तो उन्हीं बातों को ध्यान में रखकर वीडियो तैयार किया गया। अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। यदि हमारे लिए कोई सुझाव हो तो वो भी हमें दीजिएगा, ताकि हम और सुधार के साथ नए वीडियोस ला सकें। और साथ बने रहिएगा। आप अगले वीडियो में जल्द ही हम आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।